हेलो गाईज हम जा रहे हैं बड़े गाउं गूमने के लिए देखिए ये सामर रखा हुगा है ये जो सामने आप दिखाई दिया रही है इसी आप इसे जा रहे हैं हम लोग अपने गाउं बैदोरा गाउं बैतो रगाओं जा रहा है हम लोग घूमने के लिए चलो चलते हैं अपन बैतो रगाओं देखते हैं दिखाता हूं मैं आपको बैतो रगाओं के बारे में चलिए चलते हैं झढ़ ऑलाइब बारे में ऊपकूर से चलते हैं हमारा गाओं कम से कम 40 km की दूरी पर है जहां पर हम लोग जा रहे हैं खूमने के लिए वही पर पिकने कुना ही हम लोग और पूचा पाड़ी भी करना है हम लोगों को गाओं में कि यहां पर दीए कितना बड़ी मौसम है हम लोग जा रहा है अपने काओं घूमने के लिए क्या बड़ी आ मौसम है यहां कर लेकर लेकर दर्सता बहुत ही खराव है यहां की कम से कम 35 चाशारीस क्रूमिट्र की दूरी पर है हमारे घर से यह हैं लोगाइस देखिया हम लोग पूरा जंगल एरिया है यहां पर हम लोग मनाने आए हैं यहां जो सामने मंदर दिखाई देखा है कम? मैं लोग सभ्टार की कैंपला वाल देखाई देखा अउकर म मैं रेकिले केंपला बता है आप दो आ केंपला थिएade अनना पीसे ही है जाड़ा जाजए जीरें साहिए भष्टाला पासवा करेंक दू तुम १न धींचलाव इस बख्राइब देखाई दे रहा है इसी को माता को पूझा देना है इसी बख्रे की माता को चड़ाना है यह बख्रा बच्चा वात प्रेसां कर साय इस बख्रे को कहीं दर ले जा रहा है कहीं दर ले जा रहा है यह दीकिए जो मंदर दिखाई दे रहा है यह ठाकर बाबा का मंदर है यहाँ पर सभी लोग लाइन लगाए हुए है पूझा के लिए यहाँ पर द यह माता का मंदिर है अगर को अगर कर देखिये बच्चा बकरे के साथ खेल रहा है कितना बड़िया महाओल है यहां का यह पूरा क्या है पूरा आर्मी एरिया है यहां पर पहले गाउंवसा हुआ था बैदोरा गाउं था जिसका नाम बैदोरा गाउं यहां पर आर्मी वालों ने गाउं को खाली करा दिया है पूरे गाउंवसा यहां से भखा दिया है क्योंकि यह आर्मी एरिया के अंडर में आ चुका है